जय हिंद दोस्तों, मैं RINKU SINGH आपके अपने youtube channel web POINT पर हार्दिक स्वागत करता हूं। आप हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। आज हम हिंदी वर्णमाला पढ़ेंगे। मैं यूपीएसआई के लिए स्पेशल पढ़ाऊंगा। हिंदी वर्णमाला में मैं हिंदी का विभाजन और हिंदी के वर्णमाला की जो परिभाषा है उसके बारे में विस्तार से चर्चा करूंगा।
एक दो।
ठीक है दोस्तों, हिंदी वर्णमाला के बारे में हम पढ़ेंगे। हिंदी वर्णमाला को दो भागों में विभाजित किया गया है। नंबर एक स्वर, नंबर दो व्यंजन। अब हम इसके बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे। स्वरों का विभाजन और व्यंजन का विभाजन किस प्रकार से किया गया है और वर्णमाला की जो परिभाषा है उसे पढ़ेंगे। ठीक है दोस्तों, वर्णमाला क्या होती है? वर्णों के व्यवस्थित समूह को वर्णमाला कहते हैं। और जो वर्ण क्या है, वर्ण की भाषा की सबसे छोटी इकाई वर्ण या फिर ध्वनि कहलाती है। हिंदी वर्णमाला में वर्णों की संख्या बावन होती है, जिनमें ग्यारह जिनमें हमारे ग्यारह स्वर होते हैं, दो अयोगवाह होते हैं, पच्चीस स्पर्श व्यंजन होते हैं। ठीक है दोस्तों, दो हमारे द्विगुण व्यंजन होते हैं, चार हमारे संयुक्त व्यंजन होते हैं। ठीक है दोस्तों, और चार हमारे अंत्यस्थ व्यंजन होते हैं, चार हमारे उष्मशेषी व्यंजन होते हैं। अब इन्हें हम जोड़ के देखेंगे तो टोटल जो हमारे बावन होंगे और इनके जो विस्तार से हम चर्चा आगे करने वाले हैं। आइए दोस्तों, हम बावन जो हिंदी वर्णमाला के वर्ण हैं उनके बारे में विस्तार से देखेंगे। तो स्वर हमारे हैं ग्यारह हैं, जैसे कि स्वर ये हैं ए, आ, ई, बड़ी, छोटा ओ, बड़ा ओ, ऋषि, छोटा ए, बड़ा ए, ओ, बड़ा ओ। तो ये कितने हो गए हमारे ग्यारह। अयोगवाह हैं ये अण, अंग, अण, ये दो हो गए दोस्तों। संघर्ष स्पर्श व्यंजन है, स्पर्श व्यंजन की संख्या हमारी ट्वेंटी फाइव है। ये कै वर्ग के होते हैं, ये च वर्ग के हैं, च, ये ट वर्ग के हैं, ये त वर्ग के हैं, ये प वर्ग में आ जाते हैं। ठीक है दोस्तों, फिर हमारे द्विगुण व्यंजन, द्विगुण व्यंजन की संख्या दो होती है, ड, ड। फिर अंत्यस्थ व्यंजन है हमारे, अंत्यस्थ व्यंजनों की संख्या हमारी चार है, य, र, ल, व। उसमें या स्पर्श स्पर्शी व्यंजन बोलते हैं इन्हें, इनकी संख्या भी चार है, स सलजम, स षटकोण, स संतरा, है हिरन। तो इस तरीके से इनकी संख्या भी चार है। संयुक्त व्यंजन जो हमारे ये भी चार हैं, कक्ष, त्रय, ज्ञानी, श्रय। दोस्तों कक्ष ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसमें से एग्जाम में एक दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं।
इस कक्ष है क व्यंजन और स से मिलकर बना होता है। त्रय जो तय से तय व्यंजन और र से मिलकर बना होता है। ज्ञानी जो है जय से और अणय खाली से मिलकर बना होता है दोस्तों। जो श्रय है स से और र से मिलकर बना होता है दोस्तों। इसके बाद में हम स्वरों का बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे। ठीक है, जो स्वर है हमारे, स्वर की जो परिभाषा इस प्रकार से है, स्वतंत्र स्वतंत्र रूप से बोले जाने वाले वर्णों को हम स्वर कहते हैं। और स्वरों के जो मूल स्वरों की जो मूलतः संख्या होती है वो ग्यारह होती है। अगर हम अयोगवाह को भी उसमें शामिल कर लें तो हमारे स्वरों की संख्या तेरह हो जाएगी। यदि क्वेश्चन एग्जाम में इस प्रकार से आ जाए कि स्वरों की मूलतः संख्या कितनी होती है, तो आप आंसर होगा, आपका आंसर होगा ग्यारह। यदि एग्जाम में दे रखा हो कि स्वरों की संख्या कितनी होती है, ये संख्या कितनी होती है, तो आपका आंसर होगा तेरह। अगर क्वेश्चन में दे रखा हो ग्यारह और तेरह दोनों दे रखे हैं तो आप तेरह वाले को आंसर लगाएंगे, अन्यथा आप ग्यारह को रखेंगे। इसके बाद हम पढ़ेंगे स्वरों का वर्गीकरण। तो हम स्वरों के वर्गीकरण के बारे में बात कर रहे थे। जो स्वरों का वर्गीकरण मात्रा के आधार पर हम यहाँ पढ़ेंगे। तो मात्रा के आधार पर स्वरों का वर्गीकरण तीन प्रकार से किया गया है, ह्रस्व या लघु, दीर्घ या फिर हमारा गुरु कह देते हैं या प्लुत है। फिर तो लघु में हमारे जो चार वर्णों को रखा गया है, ए, ई, उ, ऋषि। तो हमारे जो लघु स्वर की संख्या कितनी होती है, चार। ऐसे ही हमारे दीर्घ गुरु स्वर हैं, दीर्घ या हम गुरु स्वर बोल सकते हैं, उनकी संख्या सात होती है। इनमें इन्हें रखा गया आ, ई, उ, ए, ए, ओ, ओ। और जो हमारे प्लुत स्वर की मुख्य पहचान इस तरीके से होती है, जो प्लुत स्वर में हमारे इस तरीके से बनेगा सिंबल। तो इसमें हमारे जो कुछ उदाहरण हैं, राम, जिनमें हमारे जो टाइम है, जिनके उच्चारण में लघु एवं दीर्घ से अधिक समय लगता है, उन्हें हम प्लुत स्वर कहते हैं। ठीक है दोस्तों, इसके बाद में हम पढ़ेंगे जीभ के आधार पर स्वरों का वर्गीकरण। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो जीभ के आधार पर हमने स्वरों का वर्गीकरण किया है। जीभ के आधार पर स्वरों के वर्गीकरण को तीन भागों में विभाजित किया गया है। नंबर एक अगर अग्र स्वर है, नंबर दो है मध्य स्वर, नंबर तीन है हमारा पश्च स्वर। जो अग्र स्वर हैं, जिन स्वरों का जो उच्चारण है जीभ के अगले वाले भाग से होता है, उन्हें हम अग्र स्वर बोलते हैं। अग्र स्वर में अग्र स्वर में ई, बड़ी ई, ए, ए रखो रखा गया है। इसमें हम याद करने की ट्रिक बना सकते हैं, जैसे अग्रणी, अगर से बनेगा अग्रणी, हालांकि जो ए है अग्रणी में ए नहीं आता है, लेकिन फिर भी याद करने के लिए हमने इसे ऐसे लिखा है। इसमें जैसे अग्रणी में आया है ए तो दोनों ए आ गए हैं, ई तो दोनों ई आ गए। इस तरीके से हम याद कर सकते हैं। मध्य स्वर में यह है, जिन स्वरों का उच्चारण जीभ के मध्य भाग से करते हैं उन्हें हम मध्य स्वर के में रखते हैं। मध्य स्वर में एक ही स्वर को रखा गया है, केवल और केवल ए को। फिर पश्च स्वर है, पश्च स्वर में जिन स्वरों का उच्चारण जीभ के पश्च भाग से करते हैं उन्हें हम पश्च स्वर में रखते हैं। पश्च का मतलब होता है जीभ के पिछले भाग से। तो इसमें हमने रखा गया है आ, उ, उ, आ, उसके बाद में ओ, फिर औ रखा है। जो आ है ये अंग्रेजी का आगत जो ध्वनि है, जिसके बारे में हम बाद में लिखवाएंगे। तो ये चंद्र बिंदु, अर्ध चंद्र बिंदु है इसके ऊपर जो लगा है। इसके बाद में हम जो स्वरों का वर्गीकरण करेंगे मुख्य के आधार पर करेंगे। हाँ तो दोस्तों, मुख्य द्वार पर हमने बताया था कि स्वरों को चार भागों में विभाजित किया गया है। नंबर एक है संवर्त स्वर। जिन स्वरों के उच्चारण में मुंह लगभग बंद रहता है उसे हम संवर्त संवर्त स्वर में रखते हैं। इसमें हमने रखा है ओ, उ, ई, ई। इसे याद करने का तरीका है दोस्तों, जैसे संवर्त है, संवर्त को हम क्या लिख सकते हैं, संवर्त से हम सुई लिखते हैं तो सुई से याद हो जाएगा। जैसे सुई है तो उ दोनों इसमें आ जाएंगे, ई है तो दोनों ई इसमें आ जाएंगे। फिर अर्धसंवर्त है, अर्धसंवर्त जिन स्वरों के उच्चारण मुँह आधा बंद रह होता है उसे अर्धसंवर्त में रखते हैं दोस्तों। जैसे ओ और ए है तो इसे हम कैसे लिख सकते हैं, ओए, इसे हम ऐसे लिख सकते हैं ना, ओए, तो ओए करके हम इसे याद कर सकते हैं। इसके बाद में हमारा विवर्त है, उसके बारे में हम पढ़ेंगे। ठीक है दोस्तों, विवर्त स्वर में उन स्वरों को रखा जाता है जिनमें जिन्हें बोलते टाइम हमारा मुंह पूरा खुला होता है। जैसे आ, ठीक है, आ को हम अगर बोलेंगे तो आ, तो हमारा मुंह लगभग पूरा खुल जाता है। और अर्ध अर्धविवर्त स्वर में उन स्वरों को रखा जाता है जिन्हें बोलते समय हमारा मुंह आधा खुला होता है। इनमें हमने चार स्वरों को रखा है, जैसे ए पेन आर है या फिर ए, औ और आ। इसके बाद में हम स्वरों का वर्गीकरण के बारे में पढ़ेंगे ऑटो के आधार पर। तो ऑटो की स्थिति के आधार पर स्वरों को दो भागों में रखा गया है। नंबर एक है वर्तमुखी। वर्तमुखी में जब वर्तमुखी जिन स्वरों का उच्चारण करते समय होठों की स्थिति गोलाकार हो उन्हें हम वर्तमुखी में रखते हैं। वर्तमुखी में हमने रखा है उ, उ, ओ, ओ, आ को। और फिर है हमारे आवर्त सॉरी अवर्तमुखी। जिन स्वरों के उच्चारण में हमारा जो मुख का स्थिति है वो गोलाकार ना हो उन्हें हम अवर्तमुखी में रखते हैं। अवर्तमुखी में हमने रखा है ए, आ, ई, ई, ए, ए। इसके बाद हम पढ़ेंगे हवा में नाक से हवा के निकलने के आधार पर।
हाँ तो हाँ तो दोस्तों हमने बताया हवा के नाक से व मुँह से निकलने के आधार पर वर्गों का जो सॉरी स्वरों का वर्गीकरण करा है। निरुनासिक या मौखिक जिन स्वरों के उच्चारण में हवा केवल मुख से निकलती है, हवा मुख से होते हुए केवल मुख से निकलती है तो उन्हें निरुनासिक में रखते हैं, जैसे ए, आ, ई। अनुनासिक स्वर जिन स्वरों के उच्चारण में हवा मुख के साथ साथ नाक से भी निकलती है उन्हें हम अनुनासिक में रखते हैं। अनुनासिक में जैसे कि चंद्र पहचान यह है, चंद्राकार बिंदु होती है, इसमें चंद्र बिंदु होते हैं, जैसे ए, आ, ई, इसका जैसे हम लिख सकते हैं चांद। तो दोस्तों इसमें अनुनासिक है, चांद है, या फिर और भी लिख सकते हैं। तो इसके बाद में हम पढ़ेंगे स्वरों का जो उच्चारण के स्थान पर वर्गीकरण पढ़ेंगे, उसके बाद में व्यंजन पढ़ेंगे। उच्चारण के आधार पर स्वर वर्णों का विभाजन कर रखा है हमने। कंठ से जो बोलेंगे, कंठ से बोलते हैं ए, आ, ए, कै, कै वर्ग के बोलेंगे, जो भी कै वर्ग में जो भी व्यंजन आते हैं उन्हें भी हम कंठ से बोलते हैं और है को भी। उसके बाद है तालु, तालु से बोलते हैं ई, ई, च वर्ग और य और स को बोलते हैं। इसके बाद मूर्धा होता है, जो मूर्धा होता है हमारा मुंह का अगला पार्ट होता है, जिसे बोलते हैं हम ऋषि को, तय वर्ग और स को बोलेंगे। उसके बाद है दंत, दंत से हम बोलते हैं स और तय वर्ग के जो वर्ण हैं उन्हें बोलते हैं। उसके बाद है ओष्ठ, ओष्ठ से बोलेंगे हम ऊ और बड़े ऊ को। उसके बाद कुछ हैं जो दोनों के शामिल होने से बोले जाते हैं, जैसे कंठ और तालु से बोल जाएंगे ए और बड़ा ए, दंत और ओष्ठ से बोलते हैं हम वह को। ठीक है दोस्तों, फिर उसके बाद बोलते हैं कंठ प्लस ओष्ठ से बोलने जाने वाले जो वर्ण हैं उनकी संख्या है तीन, ओ, औ और आ। कुछ को नासिक से भी बोला जाता है, जैसे अणय, अणगाली, न, न, न और मैं, यानी कि हर जो हर हर तत्व के पांचवें वर्ग से बोले जाते हैं। इसके बाद हम व्यंजन पढ़ेंगे। ठीक है दोस्तों, हम इसका एक बार से रिवीजन और करेंगे और किस प्रकार से बोलते हैं इसे हमारे साथ दोहराएंगे। जैसे कि कंठ से, तो कंठ से बोलेंगे, कंठ हमारा यहाँ होता है तो उसे हम बोलेंगे कंठ से, जैसे ए, तो हमारा कंठ यहाँ से, तो ए की आवाज़ हमारी नीचे से निकल रही है, जो हमारे मुंह का सबसे लास्ट वाला पार्ट होता है। उसके बाद में आ, फिर है अणे, फिर कै वर्ग के जैसे कि कै, फिर है कैसे, फिर हमारा ख, तो ये कै वर्ग में आते हैं। फिर है जैसे है, तो हमारे कंठ से आवाज़ निकल रही है, जैसे कि आप इसे दोहरा के देख सकते हैं। उसके बाद है तालु से, तालु हमारा जो मुंह का पिछला पार्ट होता है और कंठ से अगले वाला पार्ट होता है, यानी कि यहाँ होता है तालु हमारा, जो नीचे काग होता है, काग से जो पिछला पार्ट होता है उसे तालु बोलते हैं। जैसे ई, फिर है हमारा ई, जो च वर्ग के हैं, च, फिर हमारा छ। तो इस तरीके से हम बोल लेंगे दोस्तों। उसके बाद है हमारा मुद्रा। मुद्रा जो हमारे तालु से अगला वाला पार्ट होता है, तालु से अगला वाला पार्ट जो हमारा होता है मुँह का, उसे हम बोलते हैं फिर ऋषि है जैसे, या फिर तय वर्ग के तय, तय को हम देखेंगे यहाँ आगे बोल रहे हैं हम। उसके बाद में है तय के बाद में थ, जो तय वर्ग का ही है, फिर स षटकोण है जैसे बोलेंगे स, तो आप देख रहे हैं तो इसे हम मुद्रा से बोल रहे हैं। उसके बाद में दंत है, दांत से हम कैसे बोलते हैं स, देखेंगे आप बोल के देखेंगे स, तो आप दांतों का इस्तेमाल कर रहे हैं उसमें। उसी ऐसे ही तय दंत से जैसे बोल रहे हैं हम, हमारी जीभ है दांतों को स्पर्श कर रही है, जैसे स, आप देखेंगे जीभ हमारी बाहर को आ जाती है। उसके बाद में कुछ जो धातु हैं वैसे बोले जाते हैं, जैसे ओठ से बोलेंगे तो हमारी जीभ होठों को टच करती है, ऊ, फिर है ऊ। उसके बाद में कुछ हमारे कंठ और तालु से बोले जाते हैं, जो कंठ और ताल के दोनों के दोनों के सामने होने से बोले जाते हैं, एक साथ निकलती है जैसे आवाज़ ए और ए, तो आप देख रहे हैं कि हमारे कंठ और तालु दोनों का इस्तेमाल इसमें हो रहा है। उसके बाद दोस्तों हम बोले दंत और होठ से, जैसे दांतों का और होठों का हम यूज करते हैं वह, तो हमारे दांत और होठ दोनों मिलते हैं इसे बोलते टाइम। उसके बाद दोस्तों हम कंठ और ओष्ठों से बोलते हैं, जिसमें हमारे कंठ और होठ दोनों मिलते हैं। ओ, देखो जैसे हम बोलेंगे ओ, फिर हम बोलते हैं औ, फिर हम बोलते हैं आ। तो दोस्तों ऐसे नाक से बोलते हैं, जब नाक से बोलते हैं तो हमारी जो ध्वनि है नाक से निकलती है, नाक से हम बोलते हैं जैसे अणे, जैसे ने, ने, फिर हम बोले मैं, तो हमारी नाक से जो ध्वनि निकल रही है। इसके बाद हम व्यंजनों का बारे में पढ़ेंगे। तो हम व्यंजन के बारे में पढ़ेंगे। स्वरों की सहायता से बोले जाने वाले जो वर्ण हैं उन्हें हम व्यंजन कहते हैं। जैसे कि जैसे हम समझेंगे स है तो हम स को इस प्रकार लिखते हैं, स प्लस ए, तो ये हलंत है। अगर हम इसे ये स और ए मिलकर ही हमारा स जो है व्यंजन बनता है। तो हम व्यंजनों का वर्गीकरण के बारे में पढ़ेंगे। स्पर्श व्यंजन जो है, जिन व्यंजनों को बोलते हुए हवा मुख के किसी विशेष भाग जैसे कंठ, तालु या मूर्धा, दंत, ओष्ठ आदि से निकलती है, उन्हें हम स्पर्श व्यंजन कहते हैं। और स्पर्श व्यंजनों के बारे में लिखेंगे हम। अब हम पढ़ेंगे स्पर्श व्यंजन कौन कौन से होते हैं। वर्ग है हमारा, ये वर्ग है क वर्ग के, च वर्ग के, ट, त, प वर्ग। इनके बारे में पढ़ेंगे। उच्चारण स्थान है इनके।
उच्चारण स्थान है, तो उच्चारण स्थान इसका हम पहले मैं लिख देता हूँ वर्ग में कौन कौन से आएंगे। क के बाद हमारा आता ख, ग, घ, अण खाली। फिर आएगा हमारा च वर्ग में च, छ, ज, झ, अण खाली। फिर ट के बाद में ट, ठ, फिर ये आएगा, फिर आएगा हमारा, फिर अणे खाली आएगा। ठीक है, थोड़ा सीक्वेंस गलत हो गया, जैसे इस प्रकार से लिखेंगे। ड पहला आएगा ये, फिर ड ढक्कन आता है, फिर आता त, थ, द, ध, न। फिर इसके बाद में प, फ, ब, फिर इसमें भ आता, फिर मैं आता है। तो ये हमारे वर्ग हैं, क वर्ग के होंगे, ये च वर्ग के होंगे, ट वर्ग के होंगे, त वर्ग के होंगे, प वर्ग के होंगे। इन्हें हम ऐसे ही याद करेंगे क्योंकि इसके बाद में हम घोष और घोष और प्राण के बारे में, प्राण तत्व के आधार पर जब व्यंजनों का वर्गीकरण करेंगे तो उसमें हमें ये याद रखने पड़ते हैं। उच्चारण इनका है, एक कंठ से बोले जाते हैं, ठीक है, ये तालु से बोले जाते हैं, ये दंत से बोले जाते हैं, ये होठ से बोले जाते हैं, ये सॉरी ये थोड़ा गलत हो गया है, ये कंठ से, ये तालु से, ये मूर्धा से बोले जाएंगे, ये दंत से बोले जाते हैं, ये होठ से बोले जाते हैं। इन्हें हम याद इस प्रकार से भी रख सकते हैं, के टी एम दो। जैसे इसे कंठ को के से याद कर सकते हैं, तालु को टी से, इसे मैं से याद कर सकते हैं, इसे दो। जैसे हम इसे याद कर सकते हैं के टी एम दो। कैसे बोलना है, हमारा कंठ बना, तैसे हमारा तालु बना, एम से हमारा मुद्रा बना और डी से हमारा दंत बनता, ओ से हमारा ओष्ठ बना। जैसे आप इसका इसे दोहरा भी सकते हैं, जैसे कि हम कै च वालों को पढ़ेंगे या फिर कै वालों को पढ़ेंगे, तो कै वालों को पढ़ेंगे हम कंठ से बोलते हैं, कै, ख, ग, घ, ड, और इसी प्रकार से भी ना पढ़ते हैं, च, छ, ज, झ, अण। आप देखेंगे जो हमारा तालु है हमारा मुंह का पिछला पार्ट होता है, यानी कि कंठ के जस्ट बाद में जो पार्ट होता है, या फिर हम कह सकते हैं कि मुंह का जो पिछला पार्ट है उसे हम तालु बोलते हैं। और मुद्रा में हमारा होता है जो मुंह का अगला पार्ट होता है, इसे बोलेंगे हम ट, ठ। आप देखेंगे मुंह के हम अगले पार्ट से इसे बोल रहे हैं ड, ड, ण। फिर उसके बाद हम बोल रहे हैं त, थ, द, ध, न, इन्हें हम दंत से बोलते हैं। तो इसी प्रकार से मोस्ट वाले बोल सकते हैं प। अब हमारे देख रहे हैं कि हमारे जीभ है होठों को स्पर्श करती है जब बोलते हैं तो फिर प, फ, ब, भ, म। इसके बाद में हम वर्गों का जो सॉरी इसके बाद में हम जो व्यंजनों का वर्गीकरण है उन्हें पढ़ेंगे घोषत्व के आधार पर और प्राणत्व के आधार पर। अब व्यंजनों का जो वर्गीकरण है हम प्राणत्व के आधार पर पढ़ेंगे। प्राणत्व के आधार पर हमने लिखा है अल्पप्राण जिन व्यंजनों को बोलते समय, जिन बोल जिन व्यंजनों को बोलते समय हवा यानी कि मुंह से कम हवा कम निकलती है, मुंह से कम हवा निकलती है, निकलती है। ठीक है, इसमें हम रखेंगे जो हमारे कै कचट कचट तप वर्ग के जो हैं, पहला और तीसरा और पांचवा वर्ग वर्ग पांचवें पांचवें व्यंजन को रखेंगे। पहला, तीसरा, पांचवें पांचवें व्यंजन को रखेंगे कचट तप वर्ग के। ठीक है दोस्तों, फिर है पराणतव। जिन व्यंजनों को बोलते समय मुख से ज़्यादा हवा निकलती है, हवा निकलती है, उन्हें हम प्राणतव में रखते हैं। प्राणतव में हर वर्ग के दू हर वर्ग के दूसरे और चौथे चौथे जो तत्व हैं उन्हें रखा गया है, ये वर्ण है उन्हें रखा गया है। जैसे हमने पिछले उसमें लिखवा दिया, इस पर व्यंजन में हमने वर्ग लिखवाए थे, उनमें रखा गया है। जैसे कै वर्ग का है, मैं कै वर्ग की बात करूं तो कै का ख रखा गया है, कै ख ग घ, घ भी रखा गया, ये ख और ग को रखा गया है इसमें, जो हमारे चौथे, दूसरे और चौथे जो तत्व हैं, जो सॉरी वर्ण है उन्हें रखा गया है हर वर्ग के। जैसे कै वर्ग के ख और ग को ही रखा गया है, ये क्या है, ये दूसरा और चौथा स्थान पे है। तो इसी प्रकार से हम व्यंजनों का जो वर्गीकरण है दोस्तों अब घोषित के आधार पर पढ़ेंगे। ठीक है, हम घोषित के आधार पर पढ़ेंगे। घोषित के आधार पर हम पढ़ेंगे अघोष, अघोष व्यंजन, जिन व्यंजनों को बोलते समय बोलते समय जो हमारे जो स्वर तंत्र हैं कम कंपन करते हैं, जिन व्यंजनों को बोलते समय स्वर तंत्र कंपन न करें उन्हें हम अघोष व्यंजन कहते हैं। अघोष में हमें हर वर्ग के पहले दूसरे जो वर्ण को रखा है या व्यंजन को रखा है, पहला दूसरा हर वर्ग, जैसे हर वर्ग का पहला, पहलवा एवं दूसरा व्यंजन अघोष व्यंजन कहलाता है कहलाता है। फिर हमारा घोष, घोष व्यंजन है। जिन व्यंजनों को बोलते समय बोलते समय स्वतंत्र स्वतंत्र बोलते समय जो हमारे स्वर तंत्र कंपन करते हैं कंपन करते हैं उन्हें हम घोष व्यंजन में रखते हैं। हर वर्ग का हर वर्ग का तीसरा, चौथा एवं पांचवा पांचवा व्यंजन घोष व्यंजन कहलाता है घोष व्यंजन कहलाता है। ठीक है दोस्तों, इसके बाद में हम पढ़ेंगे अंत्यस्थ व्यंजन। अंत्यस्थ व्यंजन, जिन व्यंजनों का उच्चारण जिन व्यंजनों का उच्चारण स्वर एवं सॉरी जिन वर्णों का उच्चारण का उच्चारण स्वर एवं व्यंजन के मध्य होता है, वे हमारे अंत्यस्थ व्यंजन कहलाते हैं। जो अंत्यस्थ व्यंजन के वर्ग हैं यह है र, ल, व हैं। ठीक है दोस्तों, फिर इनका जो उच्चारण स्थान है इसे हम बोल लेंगे तालु से, इसे हम बोल लेंगे दंत से, इन दोनों को इसे दंत और ओष्ठ से बोल देंगे, दंत प्लस ओष्ठ से। ठीक है, जो इन्हें हमारे घोष रह घोष के आधार पर ये हमारे सहघोष में आते हैं और प्रांत के आधार पर अल्प प्राण में आएंगे, अल्प प्राण में। ठीक है, जो हमारा यह है और वह है, यह और वह हमारे अर्धस्वर कहलाते हैं। ये हमारे अर्धस्वर हैं। और जो हमारा र है ये हमारा लुंठित है, ये लुंठित कहलाएगा, लुंठित व्यंजन। जो हमारा ल है ये पार्श्विक व्यंजन है, ये हमारा पार्श्विक व्यंजन कहलाता है। इसके बाद इसके बाद हम पढ़ेंगे ऊष्म या स्पर्श व्यंजन। ठीक है, तो बच्चों हम ऊष्म या फिर संघर्षी व्यंजनों के बारे में चर्चा करेंगे। ऊष्म ऑब्लिक संघर्षी, जैसे कि नाम से स्पष्ट हो रहा, संघर्ष यानी कि आपस में झगड़ते हैं। जिन या फिर इस प्रकार लिखेंगे वे व्यंजन, वे व्यंजन जो उच्चारण के दौरान मुंह के किसी भाग में रगड़कर ऊष्मा उत्पन्न करते हैं, उत्पन्न करते हैं, वे हमारे क्या हैं, ऊष्म या संघर्षी व्यंजन कहलाते हैं। इनकी संख्या चार है।
स षटकोण, स संतरा बोलते हैं, है से हिरन या है कह देंगे। तो ये हमारे हैं। तो जो हमारा स है इसे इस प्रकार लिखो, स स है। ये हमारा किससे बोला जाएगा दोस्तों? इसे बोलेंगे हम, है को बोलेंगे हम कंठ से, इसे हम बोलेंगे तालु से, इसे दंत से बोलते हैं, इसे ओष्ठ बोलेंगे। ये सारे हमारे जो चारों के चार हैं प्राणत्व और उसके घोषित के आधार पर मैं बता देता हूँ। ये सारे हमारे महाप्राण में आते हैं। ये तीन जो हमारे अघोष हैं, ये हमारा है घोष है, घोष बोल देंगे या सह घोष बोल देते हैं। ये अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है दोस्तों, क्योंकि बच्चे नहीं तो याद कर लेते हैं। महाप्राण अघोष, जैसे हमने पीछे याद करा था अल्पप्राण और अल्पप्राण और घोष में अल्पप्राण और हमने घोष पढ़े थे, ये सब घोष पढ़े थे, उन्हें इस तरह के याद कर लेते हैं, फिर इन्हें याद कर बच्चे याद करने की कोशिश किए महाप्राण और अघोष, जबकि ये यूनिक सा अलग है। तो है को कई बार एग्जाम में पूछा भी गया है। तो इसके बाद में हम पढ़ेंगे आगत ध्वनियाँ। अब हम पढ़ेंगे दोस्तों आगत ध्वनियों के बारे में। आगत ध्वनियों में अरबी फारसी से ली गई हैं कुछ ध्वनियाँ जो आई हैं अरबी फारसी। इसमें हमारे हैं ए, क, ख, ग, ज, फ। इन ध्वनियों को हम नुक्ता वाले तल बिंदु वाले भी बोलते हैं। तल बिंदु या नुक्ता वाले वर्ण, ठीक है। इसमें से भी अक्सर क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। इसके बाद में अंग्रेजी से लिया हुआ, अंग्रेजी से आया हुआ वर्ण, अंग्रेजी से आया हुआ वर्ण है आ, आ पे जो अर्धचंद्रकार बिंदु बनी हुई है। इसके बाद में एक क्वेश्चन और बचता है, यानी कि एक टॉपिक और बचता है, वह है द्विगुण व्यंजन, या फिर हमसे बोल देते हैं उत्लक्षित, उत्लिप, उत्क्षिप्त द्विगुण या उत्क्षिप्त व्यंजन। जो इनकी संख्या है मात्र दो है, वे हैं ड और ढ, इन पर जो अंक बिंदु नीचे लगी हुई है, ठीक है। तो दोस्तों इसी के साथ हमारा जो है हिंदी वर्णमाला चैप्टर समाप्त होता है और मैं आशा करता हूँ कि जो हमने पढ़ाया है सारे क्वेश्चंस जो हमारे इसी में से लग जाएंगे। और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर करते रहें। इसी के साथ धन्यवाद। और इसके जो नोट्स हैं वह प्रॉपर वे में नोट्स बनाते रहें। इसके बाद हम नया, नया चैप्टर लेकर आएंगे। जय हिंद।